तेलंगाना में Congress की तरफ से मुख्यमंत्री पद के लिए निर्वाचित रेवंत रेड्डी ने बयान दिया, बिहारी डीएनए पर सवाल उठाए। हमारे साथ JDU के मुख्य प्रवक्ता हैं नीरज कुमार। बिहारी डीएनए पर आपके सहयोगी दल के मुख्यमंत्री पद के जो निर्वाचित उम्मीदवार हैं, वहां पे मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं, वो सवाल उठा रहे हैं। नीरज जी,
तेलंगाना के जो माननीय मुख्यमंत्री निर्वाचित होने वाले हैं, जिनको आला कमान ने भी स्वीकृति प्रदान की है, और उनके द्वारा एक इंटरव्यू में बिहारी डीएनए पर सवाल खड़ा करना, हमको लगता है कि इतिहास की जानकारी उनको होना चाहिए कि आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने बिहारी डीएनए पर सवाल खड़ा किया तो 2015 का चुनाव हारना पड़ा। ये इंडिया ब्लॉक के हम घटक दल हैं और, और बिहार के योग्य प्रतिभाशाली योग्य अफसर हैं, तो वह बिहारी डीएनए पर आप सवाल खड़ा करिएगा। आपको वैचारिक मतभेद हो सकता है, लेकिन ये देश सबका है। ऐसा नहीं कि तेलंगाना का अलग डीएनए है, बिहार का अलग डीएनए है, हिंदुस्तान का डीएनए है। इसलिए ऐसे सवाल जो समाज में विभाजनकारी नीतियां तय करते हैं, ऐसे पर रवैया जो भी उनका है बिल्कुल दुखद और ये पीड़ाजनक है।
डीएमके के नेता का बयान आता है, गोमूत्र के ऊपर टिप्पणी की जाती है, तेलंगाना से बयान आ रहे हैं, तो क्या इन चीज़ों से लगता है कि इंडिया गठबंधन जो है उसको फायदा होगा?
नहीं, हम तो यह समझते हैं कि Congress पार्टी को आला कमान को निश्चित रूप से उस बयान पर गंभीरता से सोचने की जरूरत है कि आप बड़ी लड़ाई 2024 का लड़ना चाह रहे हैं और डीएमके के सांसद ने जो कहा है वह निश्चित रूप से गलत कहा है, लेकिन डीएम वहां के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने कहा है कि आप जल्द से जल्द अपोलॉजी इस पर जारी करिए, तो यह भी उनके आला कमान ने संज्ञान लिया है। तो हमारी उम्मीद है कि जो लोग बिहार के डीएनए पर सवाल खड़ा करते हैं, ये बिहारी अस्मिता का सवाल है, दल का सवाल नहीं है, ये हमारे दिल से जुड़ा हुआ सवाल है। और ऐसे सवाल पर हमारे बिहार के रहने वाले लोगों पर अगर कोई वैचारिक हमला करेगा तो निश्चित रूप से Congress आला कमान इसको गंभीरता से ऐसे तथ्यों को रेखांकित करे।
लेकिन सवाल जो है वो बिहार Congress से भी उठ रहे हैं। आप लोगों ने Congress की रणनीति जो रही विधानसभा चुनाव में हालिया, उस पर सवाल उठाए थे और Congress कह रही है कि अपने गिरबान में उन लोगों को झाँकने, मतलब आप लोगों को झांकने की जरूरत है क्योंकि आप लोगों ने बीजेपी को मजबूत किया बिहार में।
नहीं, तो जो लोग ऐसा बयान दे रहे हैं हम उनसे यही कहना चाहते हैं कि आला कमान ने आपको अनुमति दे दी है ना, क्या आला कमान आप Congress पार्टी का राष्ट्रीय नेतृत्व यह समझ बना लिया है कि क्षेत्रीय दलों की भूमिका को नकार दो, साझा चुनाव प्रचार में नहीं जाओ, साझा अभियान नहीं करो? अगर ये समझ बन गई है तो राष्ट्रीय नेतृत्व को, हमारी पार्टी के राष्ट्रीय नेतृत्व को सूचित करना चाहिए।
क्योंकि ये ये तो तय करना है राष्ट्रीय नेतृत्व को, Congress को। भाई 2024 का चुनाव बिहार ने महागठबंधन बना करके एक नया रूप दिया एंटी बीजेपी फोर्सेज को, चाहे कोई छोटी पार्टी हो या बड़ी पार्टी हो, सबकी हिस्सेदारी तय किया। लेकिन एकला चलो के नारे की बुनियाद पर अगर चलना चाहते हैं तो अपने आला कमान से इस संबंध में हमारे पार्टी के राष्ट्रीय नेतृत्व को खबर कर दीजिए।
बिहारी डीएनए पर सवाल उठाए जाने के बाद JDU जो है वो कहीं से भी बैकफुट बनाने को तैयार नहीं है और JDU ने साफ कह दिया है कि अगर सवाल बिहारी डीएनए पे उठेगा तो इस पर Congress आलाकमान को भी सख्त रवैया अपनाना चाहिए। सहयोगी कैमरा पर्सन नदीम आलम के साथ शशि भूषण, आज तक पटना।